हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, यहाँ पे बहुत सारे छात्रों का जो फॉर्म है समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसका रीजन क्या होने वाला है वीडियो में आपको पता चल जाएगा। और समाज कल्याण विभाग के द्वारा सस्पेक्ट स्टेटस वाले छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस यहाँ पे निकाला गया है और नोटिस में क्या बताया गया है वीडियो में आपको जानकारी मिल जाएगी। और फ्रेंड, ये जो नोटिस है ये post matric inter, post matric other than inter के जितने भी कैंडिडेट हैं, चाहे fresh, renewal, general, OBC, SC, ST, minority, सभी के लिए मान्य होने वाला है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप लोग जो है वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और फ्रेंड, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आप लोग को दे दूं। देखिए, बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे लगातार कमेंट कर रहे हैं। देखिए, मैं किसी भी छात्र का यहाँ पे रिप्लाई नहीं कर पाया हूँ, उसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा खेद है। उसका रीजन क्या है, देखिए बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है। यहाँ पे कमेंट जैसे मतलब जैसे गोली आती है ना, उसी तरह आप लोग का कमेंट आ रहा है। और मैं यहाँ पे मतलब मैं वहाँ पे मतलब कोशिश कर रहा था कि आप लोग के कमेंट का रिप्लाई करूँ, बट यहाँ पे अगर इक्का दुक्का फिर पाँच दस लोग होते ना तो मैं उसका रिप्लाई कर देता, बट यहाँ पे इतने ज़्यादा कमेंट आ रहे थे ना, मैं किसी का रिप्लाई नहीं किया। अगर मैं इक्का दुक्का छात्रों का रिप्लाई कर भी देता ना तो बहुत सारे छात्र हैं जो मतलब उसको लेके परेशान होते, उसको लेके भी कमेंट करते कि सर आप तो हमारे कमेंट का यहाँ पे रिप्लाई नहीं किए हैं, हमारे भी कमेंट का रिप्लाई दीजिए। तो इस वजह से मैं किसी भी छात्र का जो है रिप्लाई ना तो इंस्टाग्राम पे, ना तो टेलीग्राम पे, ना तो यूट्यूब के कमेंट सेक्शन पे मैं दे पाया हूँ। उसके लिए मुझे खेद है, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। बशर्ते मैं आपको एक बात से अवगत करा दूं, देखिए ये मेरा चैनल है, मैं यहाँ पे आपको दो चीज का लिंक देने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ। आप लोग अगर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे, ठीक है ना, नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोग के लिए दो वीडियो मैं बताने वाला हूँ, सजेस्ट करने वाला हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि पोस्ट मैट्रिक के सभी छात्र जिनका करेक्शन ओपन हो चुका है, तो जिनको भी करेक्शन करना है, करेक्शन से रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन चाहिए, कैसे करेक्शन करना है और किन किन छात्रों का करेक्शन होगा, इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी मैंने प्रोवाइड कर दी है। और यहाँ पे आपके स्टेटस को लेके जितने भी स्टेटस है सारे स्टेटस को मैंने यहाँ पे कवर अप कर लिया है। और यहाँ पे मतलब यहाँ पे हर एक स्टेटस के माध्यम से आपको मैंने बता दिया है कि आपके स्टेटस का जो है सॉल्यूशन क्या होने वाला है। तो जितने भी छात्र हैं कमेंट ना करें, अगर कमेंट आप उस चीज को कीजिए जो मैंने वीडियो में यहाँ पे नहीं बताया। अगर मैंने उस चीज को इस वीडियो में कवर किया है तो मैं उसका रिप्लाई नहीं करने वाला हूं। तो आप जो है ये दोनों वीडियो आप लोग के लिए रामबाण होने वाला है। ये दोनों वीडियो मतलब वीडियो आप लोग कंपलसरी यानी कि जरूर देखिएगा और यहां से आपको जो है आधी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा। बाकी जो बची कुछ सॉल्यूशन है आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो फ्रेंड, जैसे ही आप लोग जो है मेरे चैनल पे आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा वीडियो वाला, तो वीडियो वाले ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपको जितने भी यहाँ पे वीडियो रहेंगे, लेटेस्ट वीडियो यहाँ पे आपको आ जाएंगे। तो आप जो है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे वीडियो को वॉच कर लीजिएगा। जो भी आपका डाटा रहेगा, जिस भी हिसाब से आपकी आवश्यकता रहेगी, आप इसको देख लीजिएगा। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे, इसलिए मैं आपको जो है ये वाला आइडिया जो है सजेस्ट कर रहा हूं, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। बाकी अगर जो भी बच्चे कुछ जानकारी रहेगी उसको मैं आपको अपलोड करके बता दूंगा, ठीक है। अब फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख लीजिए समाज कल्याण विभाग के द्वारा क्या नोटिस निकाला गया है और क्या बताया गया। देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है कि उक्त समय सारणी के समयावधि के अंतर्गत वार्षिक परीक्षा अथवा सेमेस्टर होने की दिशा में दोनों सेमेस्टर का परीक्षा फल घोषित होने के बाद बाद उत्तीर्ण प्रोन्नत यानी प्रमोटेड विथ मार्क होने पर ही छात्र अपने पूर्व आवेदन पत्र का नवीनीकरण कर सकेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे यही बताया गया है कि अगर आपका जो है एग्जाम जो है सेमेस्टर प्रणाली रहा मतलब था, तो यहाँ पे आपको जो है आपका पहला प्लस दूसरा सेमेस्टर को यहाँ पे रिजल्ट डिक्लेयर हो जाना चाहिए और इसको जोड़ के ही आपको अपने फॉर्म को फिल करना है। और आपका जो है परीक्षा चाहे सेमेस्टर रहा होगा चाहे आपकी जो परीक्षा प्रणाली है एनुअल रही होगी, उन दोनों कंडीशन में आपका जो है रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर हो चुका होगा, तो ही आप लोग जो है अपने फॉर्म को यहाँ पे करेक्शन कर पाएंगे। और फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि नवीनीकरण के छात्र यानी कि रिन्यूअल के छात्र को केवल अगली कक्षा में प्रवेश की तिथि तथा गत कक्षा का परीक्षा फल व नामांकन संख्या जिसे इनरोलमेंट नम, मतलब नंबर कहा जाता है अंकित करते हुए ऑनलाइन आवेदन मतलब आवेदन किया जाना है। नवीनीकरण के आवेदन में कोई अन्य सूचना नहीं भरनी है। ये बात रही रिन्यूअल वाले छात्रों के लिए। देखिए यहाँ पे साफ साफ मेंशन कर दिया गया कि जो भी रिन्यूअल वाले छात्र हैं वे अपने कक्षा में प्रवेश की अगली तिथि भरेंगे, ठीक है ना, और गत कक्षा का परीक्षा फल, ठीक है ना, आपका परीक्षा फल क्या था, पास था, आपने मार्क कितना पाया था, ये भरना है। और आपका जो इनरोलमेंट नंबर है इसको फिल करना है। और आपकी एक चीज यहाँ पे मिस हो चुकी है वो है फीस, ठीक है ना। ये ओनली यहाँ पे चार चीज जो मैंने आपको पहले से ही बताता चला आया हूं कि आपको रिन्यूअल वाले अगर कैंडिडेट है तो आपको चार चीज ओनली भरना है। अगर रिन्यू वाले कैंडिडेट है, आपका करेक्शन पोर्टल ओपन हुआ है, कुछ सस्पेक्ट डाटा शो कर रहा है, अगर आपने इन चारों चीजों को एकदम बिल्कुल अच्छे तरीके से वहां पे फिल किया हुआ है तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं। आपको अपने फॉर्म में कुछ भी करेक्शन या फिर चेंजेस करने की आवश्यकता नहीं, आपका फॉर्म बिल्कुल सही है, आप उसको संशोधित मत कीजिएगा। आने वाले समय में आपके फॉर्म को वेरीफाइड कर दिया जाएगा। बट अगर आपको डाउट है, आपको भय लग रहा है कि मेरा फॉर्म कहीं रिजेक्ट ना हो जाए, तो मैं आपको एक सलाह दूंगा कि आप जो है अपने कॉलेज में विजिट करें और उनसे कुछ इंक्वायरी ले, कुछ डिस्कस करें, जिससे आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकल सके, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए थर्ड नंबर पे क्या बताया गया है कि छात्र द्वारा वार्षिक परीक्षा फल दोनों सेमेस्टर का परीक्षा फल न निकलने की दशा में, बहुत सारे छात्र ऐसे थे जिनका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ था जब उन्होंने फॉर्म अपना फिल किया था, तो बताया गया है कि result not declare yet declare option चुनते हुए ऑनलाइन आवेदित किया जा सकेगा। तो बहुत सारे छात्रों ने रिजल्ट एट not declare वाला ऑप्शन चूज करके अपने फॉर्म को यहाँ पे फिल किया था, बट यहाँ पे ऐसे सभी छात्रों का डाटा जो है संदेहास्पद श्रेणी में रहेगा तथा समय सारणी में संदेहास्पद डाटा को सही करने की समयावधि के अनुसार परीक्षा फल भरते हुए आवेदन पत्र पूर्ण करके संस्था से भी परीक्षा फल अंकित कराते हुए अग्रसारित कराना होगा। परीक्षा फल न निकलने अथवा छात्र द्वारा पूर्व में पूर्ण किए गए आवेदन में संशोधन न करने एवं संस्था द्वारा संशोधित किए गए आवेदन को अग्रसारित न करने की दशा में आवेदन निरस्त माना जाएगा। देखिए यहाँ पे मैंने इसके बारे में भी आपको पहले ही बता दिया था कि जिसका रिजल्ट है not declare करके उन्होंने अपने फॉर्म को फिल किया हुआ है, उनका रिजल्ट यहाँ पे आ जाना चाहिए। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया होगा तो आने वाले समय में आपके फॉर्म को यहाँ पे समाज कल्याण विभाग रिजेक्ट करेगा। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि उसको जो है निरस्त माना जाएगा। और जिनका भी यहाँ पे जिन्होंने रिजल्ट एट not declare वाला ऑप्शन चूज करके अपने फॉर्म को फिल किया है और उनका रिजल्ट आ चुका है तो वो लोग अपना करेक्शन करेंगे हार्ड कॉपी निकाल के, और उनको जो है अपने फॉर्म को कॉलेज से भी यहाँ पे अग्रसारित यानी कि फॉरवर्ड कराना होगा। अगर आप अपने कॉलेज से फॉर्म फॉरवर्ड नहीं कराएंगे तो उस कंडीशन में भी आपके फॉर्म को यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए फोर्थ नंबर पे क्या कहा गया है। अब यहाँ पे फ्रेंड मतलब कॉलेज के लिए बताया गया कि संस्था द्वारा छात्र का आवेदन ऑनलाइन अग्रसारित करते समय छात्र का गत वर्ष की परीक्षा सेमेस्टर होने की दशा में दोनों सेमेस्टर को मतलब जोड़ के यहाँ पे फॉरवर्ड करना है। और अगर आप लोग का एनुअल होगा तो पूरा मतलब जो एनुअल का मार्क होगा, पूर्णांक प्राप्तांक तथा उनकी जो उपस्थिति होगी का प्रतिशत सही रूप से भरना अनिवार्य होगा। ये जो काम रहेगा ये आपके कॉलेज द्वारा किया जाना है। अब फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है छह नंबर पे देख सकते हैं कि निम्न स्थिति उत्पन्न होने पर समाज कल्याण विभाग अधिकारी को आवेदन को केवल निरस्त किए जाने का विकल्प ही दिया जाएगा। अब मतलब किन वजह से आपके फॉर्म को ओनली जो है रिजेक्ट किया जाएगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ। यहाँ पे क ख ग यानी कि ए बी सी डी यहाँ पे दिया हुआ है। अब यहाँ पे क्या बताया गया है, यहाँ पे देखिए संबंधित विश्वविद्यालय एफिलिएटेड एजेंसी के स्तर से घोषित घोषित परीक्षाफल के अनुसार आवेदन में छात्र द्वारा वह आवेदन अग्रसारण के समय संस्था द्वारा भरे गए परीक्षाफल का मिलान न होने अथवा परीक्षाफल घोषित न होने पर इस कंडीशन में आपके फॉर्म को रिजेक्ट मतलब कर दिया जाएगा। मैं आपको बार बार और लगातार एक ही बात को बताता चला आया हूं कि जब आप लोग अपना फॉर्म मतलब भरेंगे या फिर संशोधित करेंगे तो आपको जो है अपना गत वर्ष का विवरण भरना होगा, ठीक है ना। इसको आप लोग एकदम सही भरिएगा। आपका जो है एनुअल प्रणाली है या फिर सेमेस्टर प्रणाली है तो इसको देख के अपना परसेंटेज है, गत वर्ष में कितना है, मैक्सिमम मार्क क्या है, ये सब आप एकदम बिल्कुल सही भरिएगा। और जो आप लोग भरेंगे ना वही आपके कॉलेज वाले, ठीक है ना, कॉलेज वाले मतलब आपके फॉर्म को देख के नहीं भरेंगे, उनके पास एक ऑलरेडी डाटा होता है, ठीक है ना, जो यूनिवर्सिटी देती है, तो यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग आपके फॉर्म को भर के फॉरवर्ड करेंगे। अगर दोनों कंडीशन में जो आपने अपने फॉर्म को गत वर्ष भर के फॉरवर्ड किया है और जो कॉलेज ने आपके गत वर्ष को भर के फॉरवर्ड किया है, उन दोनों का अगर मिलान नहीं हुआ, अगर यहाँ पे कुछ मिसमैच पाया जाता है तो उस कंडीशन में आपके फॉर्म को जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। बहुत सारे छात्र हैं जो कमेंट कर रहे थे कि सर हमने फॉर्म सही भरा है बट कॉलेज ने यहाँ पे गलत भर दिया है। तो आप जो है एक बार कॉलेज से विजिट करेंगे और उनसे एक बार इंक्वायरी करेंगे, उनसे पूछेंगे सर यहाँ पे क्या हमको फिल करना है, क्योंकि देखिए कॉलेज जो है अपने तरह से डाटा मतलब फिल करेगा, फॉरवर्ड करेगा, तो आपको जो है उसी के अकॉर्डिंग अपने फॉर्म को फिल करना है। तो जितने भी छात्र हैं सभी छात्र अपने फॉर्म में करेक्शन करने वाले हैं अपने कॉलेज से पहले संपर्क कर लें, क्योंकि अब दोबारा यहाँ पे चांस मिलने वाला नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि अगर आपका जो यहाँ पे परीक्षा फल है गत वर्ष है, अगर कॉलेज के मतलब फॉरवर्ड जो कॉलेज ने डाटा फॉरवर्ड किया है अगर उससे मिला नहीं खाता है तो आपके फॉर्म को यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब फ्रेंड यहाँ पे देखिए विश्वविद्यालय एफिलिएटेड एजेंसी द्वारा संस्था छात्र को सत्यापित किए जाना, यानी कि आप जो है मतलब एक्चुअल छात्र हैं कि नहीं है, आप अपना मतलब पढ़ाई वो मतलब जहां से आपने अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म भर के फॉरवर्ड किया है, भरा है, तो वहां से आप एक्चुअली पढ़ाई कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं, आप उसमें इनरोल हैं या फिर नहीं है, बस इसको मतलब मिलान उसी को सत्यापित करना कहा जाता है। ओके, बाकी यहाँ पे ग नंबर पे देखिए विश्वविद्यालय एफिलिएटेड एजेंसी द्वारा जो मास्टर डाटा के अंतर्गत संबंधित संस्था में संचालित पाठ्यक्रम में शुल्क न भरने अथवा भरी गई शुल्क को सत्यापित न किए जाने में, ठीक है ना। तो फ्रेंड ये जो मास्टर डाटा होता है ये आपका जो है ड्यूरेशन होता है, आपका कोर्स कौन सा है, आप किस ईयर के छात्र, ये सब कॉलेज और यूनिवर्सिटी काम होता है, इसको आपको देने की आवश्यकता नहीं है, बशर्ते आपको जो है एकदम अपना सही फील करना है कि आपने अपना ड्यूरेशन मतलब आप कौन से वर्ष में स्टडी कर रहे हैं, आपका मतलब कौन सा कोर्स है, ओके, ये सब आपको सही भरना है, उसका मिलान जो है यूनिवर्सिटी और आपके कॉलेज करती है, बाकी ये सब सही होना चाहिए। ओके, अब यहाँ पे देखिए सात नंबर पे क्या कहा गया है कि छात्र द्वारा पूर्व में किए गए आवेदन में आवश्यक संशोधन के उपरांत संस्था स्तर से पुनः अग्रसारित न होने पर आवेदन में संशोधन संशोधन मान्य नहीं होगा। अब देखिए बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो अपने फॉर्म को तो संशोधित कर दिए हैं, ठीक है ना, मतलब अपने फॉर्म में करेक्शन कर दिए, बट उनको लगता है कि बस मेरा फॉर्म जो है अब करेक्शन हो चुका है, अब मेरा फॉर्म वेरीफाइड हो जाएगा। यहाँ पे वही बताया गया कि जो छात्र अपने फॉर्म में संशोधन करेंगे यानी कि करेक्शन करेंगे, उनका फॉर्म जो है कॉलेज से अग्रसारित यानी कि कॉलेज से फॉरवर्ड कराना होगा। अगर आपका कॉलेज आपके फॉर्म को फॉरवर्ड नहीं करता है संशोधन के उपरांत तो आपके फॉर्म को आने वाले समय में रिजेक्ट कर दिया जाएगा और उस फॉर्म को जो है मान्य नहीं किया जाएगा। और फ्रेंड एक बात की जानकारी मैं आपको और दे दूं, यहाँ पे देखिए बहुत सारे बच्चों का फॉर्म जो है गलत सस्पेक्ट शो कर रहा है, मतलब उनका फॉर्म सब कुछ सही है, कॉलेज द्वारा भरा गया विवरण भी बिल्कुल सही है, बट उनके में करेक्शन पोर्टल ओपन हो रहा है। देखिए उनको यहाँ पे कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, बशर्ते उनको जो है क्या करना होता है कि अगर आपको लगता है कि हमारा जो है सस्पेक्ट लिस्ट में डाला गया है और आपका फॉर्म सही है, कॉलेज द्वारा भरा गया विवरण सही है, तो कॉलेज से एक बार विजिट करना है, उनसे एक बार इंक्वायरी करना है। अगर वो लोग एप्लीकेशन मांगते हैं, ठीक है ना, अगर वो लोग एप्लीकेशन मांगते हैं तो आपको जो है अपना एक एप्लीकेशन लिख के वहां पे दे देना है, कॉलेज में दे देना है। अगर कॉलेज वाले बोलते हैं बिल्कुल आप छोड़ दीजिए, निश्चिंत हो जाइए, तो आप लोग धैर्य बना के रखिएगा। देखिए एक बात और यहाँ पे बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनका फॉर्म में कुछ भी गलती नहीं है या फिर गलती भी है, तो क्या कर रहे हैं यहाँ पे जो है सबमिट वाला ऑप्शन, यानी कि सबमिट पे मतलब यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करके वहां पे सबमिट पे क्लिक कर दे रहे हैं, ठीक है ना। मतलब अगर उनके फॉर्म में कुछ गलती है तो भी कर रहे हैं, नहीं है तो भी कर रहे हैं। देखिए मैं आपको बता दूं, अगर यहाँ पे कोई भी, अगर आपने भूलवश भी यहाँ पे मतलब कैप्चा कोड फिल करके सबमिट कर दिया तो आपका फॉर्म जो है करेक्शन मतलब करेक्शन की श्रेणी में आएगा, ये माना जाएगा कि आपने अपने फॉर्म में करेक्शन किया है। तो जितने भी छात्र ऐसे हैं, बहुत सारे छात्र बोल रहे थे कि सर हमारे फॉर्म में कुछ गलती नहीं था बट हमने यहाँ पे सबमिट कर दिया, करेक्शन मेरा ओपन हुआ था मैंने सबमिट कर दिया, मतलब क्या मेरा फॉर्म रिजेक्ट होगा? बिल्कुल रिजेक्ट होगा। देखिए आपको क्या करना है, कोई भी छात्र अगर का, मतलब भूलवश गलती से किसी भी वजह से अगर आप लोगों ने यहाँ पे अपना कैप्चा कोड फिल किया हुआ है और यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक कर दिया हुआ है, तो जितने भी छात्र ये वाली काम किए हैं, फाइनल सबमिट पे क्लिक किए हुए हैं, वो लोग जो है उनका एक फाइनल यहाँ पे मतलब हार्ड कॉपी निकलेगा, ठीक है ना, फाइनल कॉपी निकलेगा। फाइनल कॉपी निकाल के कॉलेज में जमा कराना होगा। जो भी छात्र यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक किए होंगे उनको जो है अपने फॉर्म को कॉलेज से फॉरवर्ड कराना होगा। जो भी छात्र फाइनल सबमिट करके अपनी हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा नहीं करेंगे, अपने फॉर्म को कॉलेज से फॉरवर्ड नहीं कराएंगे, उनके फॉर्म को निरस्त कर दिया जाएगा। उनके फॉर्म में कुछ भी चेंजेस करने को मौका नहीं मिलेगा, ना तो उनको अब दोबारा मौका दिया जाएगा। तो जितने भी छात्र अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट यहाँ पे कर दिए हैं, ठीक है ना, चाहे मतलब अपना फॉर्म करेक्शन करने के बाद किए हो, चाहे भूल चूक से किए हो, किसी भी कारणों से अगर आपने करेक्शन पोर्टल ओपन किया, फाइनल सबमिट किया, तो आपको एक हार्ड कॉपी निकलेगी। हार्ड कॉपी निकालिएगा, निकालने के बाद जो आपका मतलब जो भी डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होता है, जो संलग्न कॉपियां होती है, high school, inter, graduation, everything मतलब जो भी होता है, आप उसको लगा के अपने कॉलेज में जमा करके उसको फॉरवर्ड करा दीजिएगा। फ्रेंड ये रहे मतलब पूरी जानकारी, मैं भी आपको जानकारी हेल्पफुल लगी होगी। इसके अलावा कोई डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। फ्रेंड वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.